Sansani of India.
Special cell दक्षिणी रेंज एसीपी अत्तर सिंह की सुपरविजन व दबंग इंस्पेक्टर शिवकुमार हून एवं इंस्पेक्टर करमबीर सिंह की टीम ने गैंगस्टर संदीप उर्फ काला जठेड़ी गैंग के एक ऐसे सक्रिय बदमाश को दबोचा है जो धोखाधड़ी के 2 मामलों में वांटेड था और जिसने क्राइम की दुनिया में अपना वर्चस्व बनाने व शराब के काले धंधे पर कब्जा करने के लिए गैंगस्टर संदीप उर्फ काला जठेड़ी के भाई प्रदीप से अपनी बहन की शादी करा दी थी। बदमाश जेल में बंद काला जठेड़ी गैंग के सरगना गैंगस्टर संदीप उर्फ काला के इशारे पर दिल्ली, पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ आदि में रंगदारी वसूलने के साथ साथ दिल्ली एनसीआर में गैंग का पुनर्गठन कर रहा था। इसकी चंडीगढ़ में एक और हरियाणा के यमुना नगर में 2 शराब की दुकानें भी हैं। आरोपी की पहचान झज्जर, हरियाणा निवासी 31 वर्षीय दीपक गुलिया के रूप में हुई है। आरोपी से एक सेमी ऑटोमेटिक पिस्टल और 4 जिंदा कारतूस भी बरामद किए हैं। डीसीपी जसमीत सिंह ने बताया कि स्पेशल सेल दक्षिणी रेंज एसीपी अत्तर सिंह की सुपरविजन में दबंग इंस्पेक्टर शिवकुमार हूण की टीम गैंगस्टर संदीप उर्फ काला जठेड़ी के गिरफ्तार होने के बाद गैंग के अन्य सदस्यों की एक्टिविटीज और मूवमेंट पर नजर रखे हुई थी। इस संबंध में इंस्पेक्टर शिवकुमार हूण को मुखबिरों से पता चला कि जेल में बंद गैंगस्टर संदीप उर्फ काला जठेड़ी के भाई प्रदीप का सगा साला दीपक गुलिया गैंगस्टर काला जठेड़ी के नाम को कायम रखने के लिए गैंग को संगठित कर रहा है। इंस्पेक्टर शिवकुमार हूण ने गैंगस्टर संदीप उर्फ काला जठेड़ी गैंग के एक्टिव सदस्य दीपक गुलिया के बारे में और इंफॉर्मेशन जुटानी शुरू कर दी। दीपक गुलिया इतना शातिर था कि एक तो अपने पास मोबाइल फोन नहीं रखता था, दूसरा वो एक जगह पर ज्यादा देर नहीं रुकता था। टीम को यह भी पता चला कि दीपक गुलिया गैंग से नए नए लड़कों को भी जोड़ रहा है, लेकिन दीपक गुलिया सीधे किसी को गैंग से नहीं जोड़ता था। पहले से गैंग में शामिल लड़कों के रेफरेंस पर ही यह नए लड़के को गैंग से जोड़ता था। इंस्पेक्टर शिवकुमार हूण ने दीपक गुलिया को दबोचने के लिए एक चाल चली। अपने एक मुखबिर को गैंग से जुड़े एक लड़के से दोस्ती करने को कहा। मुखबिर ने गैंग से जुड़े लड़के से दोस्ती की और जब मुखबिर को लगा कि गैंग से जुड़े लड़के को उसके ऊपर विश्वास हो गया है तो मुखबिर ने भी गैंग से जुड़ने की इच्छा जाहिर की। इंस्पेक्टर शिवकुमार हूण की चाल कामयाब हो गई। दिनांक 4 जुलाई को पहले से ही गैंग से जुड़े लड़के ने मुखबिर को बताया कि उसे गैंग से जोड़ने के लिए दीपक गुलिया दिनांक 4 व 5 जुलाई की मध्य रात्रि को 11 से 12 बजे के बीच दिल्ली में Rajdhani College Ring road के पास मिलने आएगा। मुखबिर से इंफॉर्मेशन मिलते ही इंस्पेक्टर शिवकुमार हूण ने दिनांक 4 जुलाई की रात 10 बजे से ही अपनी टीम को Rajdhani College Ring road के चारों तरफ तैनात कर दिया। रात करीब 11:45 पर दीपक गुलिया आता दिखाई दिया। मुखबिर के इशारा करने पर टीम ने उसे चारों तरफ से घेर कर दबोच लिया। तलाशी लेने पर उसके पास से 4 जिंदा कारतूस और एक सेमी ऑटोमेटिक पिस्टल बरामद हुई।
गिरफ्तार 31 वर्षीय दीपक गुलिया पुत्र रणवीर सिंह गांव दरियापुर, बादली, झज्जर, हरियाणा का स्थायी निवासी है, लेकिन पिछले काफी समय से Rana residency, Rajaram Vihar, Sahastradhara road, IT park, Dehradun, Uttarakhand में रह रहा था। पूछताछ में टीम को यह भी पता चला कि दीपक गुलिया धोखाधड़ी और रुपए के गबन के 2 आपराधिक मामलों में जमानत मिलने के बाद से फरार था। इसने वर्ष 2018 में पेट्रोल पंप दिलाने के नाम पर रियल एस्टेट एजेंट से 1 करोड़ 20 लाख रुपए ठग लिए थे। दूसरा मामला गुरुग्राम का चेक बाउंस का है। इन दोनों मामलों में इसके खिलाफ संबंधित अदालतों द्वारा गैर जमानती वारंट जारी किए गए हैं। दीपक गुलिया ने पूछताछ में खुलासा किया कि वो संदीप के गैंग के लिए उसके दिए गए निर्देशों पर काम कर रहा था। उसकी संदीप से पहली मुलाकात हरियाणा की सुनारिया जेल में वर्ष 2018 में हुई थी। दीपक गुलिया ने अपनी बहन की शादी प्रदीप के साथ वर्ष 2019 में संदीप के साथ घनिष्ठ संबंध बनाने के लिए कर दी थी, ताकि उसे अपने शराब व्यवसाय में लाभ मिल सके। दीपक गुलिया हरियाणा में शराब के धंधे से जुड़ा हुआ है। इसकी चंडीगढ़ में एक और हरियाणा के यमुना नगर में 2 शराब की दुकानें भी हैं। दिल्ली में मकोका के एक मामले में गैंगस्टर संदीप उर्फ काला जठेड़ी और उसकी गर्लफ्रेंड की गिरफ्तारी के बाद से दीपक गुलिया संदीप और उसकी गैंग के इशारे पर पंजाब, चंडीगढ़, हरियाणा और दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में प्रॉपर्टी डीलर, सट्टा संचालक, शराब कारोबारी से रंगदारी वसूल रहा था। दीपक गुलिया गैंगस्टर संदीप और उसकी प्रेमिका अनुराधा के नियमित संपर्क में था। अनुराधा पहले पहले राजस्थान के कुख्यात गैंगस्टर आनंदपाल की सहयोगी थी। आनंदपाल मुठभेड़ में मारा गया था। Sansani of India network.
Crime कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेष में हो सकता है। रहे हर पल चौकस और हाँ, क्राइम की खबरों से अपडेट रहने के लिए sansani of India YouTube channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें।
कड़ी नजर, खरी खबर और सच दिखाने की हिम्मत। सच दिखाते हैं हम। sansani of india हिंदी साप्ताहिक न्यूज़पेपर हर रविवार आपके द्वार, वो आप तक पहुंचाता है क्राइम से जुड़ी सभी खबरें सिर्फ 5 रुपए में। कहीं डर तो कहीं दर्द, कहीं आत्महत्या तो कहीं हत्या, कहीं साजिश तो कहीं रंजिश। हर जुर्म का करेंगे पर्दाफाश। देखें हर रोज रात 10:30 बजे sansani of india. राष्ट्रीय राजधानी नई दिल्ली से प्रकाशित हिंदी दैनिक समाचार पत्र विजय न्यूज हर रोज आपको कराता है देश विदेश, खेल, कारोबार और आपके आसपास की घटनाओं से रूबरू मात्र 2 रुपए में। विजय न्यूज की खबरें हिंदी में पढ़िए कहीं भी कभी भी। बस लॉग इन करें www.vijaynews.in।